Hello Pragyan, hello Vikram, हम भारत से बोल रहे हैं, वहां तक आवाज पहुंच रही है ना? जवाब दो। कुछ इसी तरह की बातों को सिग्नल के जरिए ISRO के साइंटिस्ट इस समय धरती से भेज रहे हैं, लेकिन शनिवार सुबह तक मिले ताजा अपडेट के मुताबिक चांद से कोई जवाब नहीं आया है। जैसे जैसे चांद पर सूरज की किरणें बढ़ती जा रही हैं, भारतीयों की धड़कनें भी बढ़ रही हैं। पूरा देश प्रार्थना कर रहा है कि चांद पर सोए अपने दोनों बलवान उठ पड़ेंगे या नहीं। पिछले कुछ घंटों से ISRO के साइंटिस्ट लगातार अपने रोवर प्रज्ञान और विक्रम लैंडर को नींद से जगाने की कोशिश कर रहे हैं। चांद के दक्षिणी क्षेत्र में माइनस दो सौ डिग्री सेल्सियस से पैदा हुई ठंडक और गलन धूप बढ़ने के साथ घट रही है और सतह पर गर्माहट बढ़ रही है। वहां धरती के चौदह दिनों के बराबर एक दिन होता है। ऐसे में कुछ घंटे बीत चुके हैं, लेकिन अब तक ISRO के साइंटिस्ट को चांद से कोई अच्छी खबर सिग्नल के रूप में नहीं मिली है। चंद्रमा पर सूर्योदय के बाद शुक्रवार को ही विक्रम और प्रज्ञान के दूसरी पारी के लिए जागने की उम्मीद थी, लेकिन ISRO को जब तक कुछ सुनाई नहीं दिया है लेकिन ISRO को अब तक कुछ सुनाई नहीं दिया है। हालांकि साइंटिस्ट ने उम्मीदें नहीं छोड़ी हैं। जिस दिन स्लीप कमांड दिया गया था तब ISRO के अध्यक्ष एस सोमनाथ ने मीडिया से बताया था कि लैंडर और रोवर को अपने आप जागना चाहिए। उन्होंने कहा, हमने इसके लिए कुछ सर्किट को एक्टिव छोड़ा है। ISRO के स्पेस एप्लीकेशन सेंटर के निदेशक नीलेश एम देसाई ने बताया कि हम जल्द ही कुछ सुनने की उम्मीद कर रहे हैं, जो कि एक दो दिनों में हो सकता है। वैसे यह साफ तौर पर नहीं कहा जा सकता कि कब तक। एक अन्य वरिष्ठ वैज्ञानिक ने कहा, अब भी बहुत समय बचा है और ISRO इंतजार कर रहा है। आप बता दें, चांद पर गए अपने दूतों से भारतीयों का एक अलग रिश्ता बन गया है। हर घर में इनकी बातें हो रही हैं। ऐसे में यह सवाल धड़कने बढ़ा रहा है कि अगर वे आज या कल तक नहीं जागे तो क्या होगा। टेंशन मत लीजिए, अपने दोनों दूतों ने मिशन पूरा कर लिया है। अगर वे उठते हैं तो यह बोनस की तरह होगा। साइंटिस्टों का कहना है कि दोनों दूसरी पारी के लिए उठे या ना उठे, चंद्रयान तीन मिशन सफल है। उसके सभी उद्देश्य पूरे हो चुके हैं। रोवर ने चहलकदमी की, रास्ते में बड़े गड्ढे को पार किया, ISRO को पर्याप्त डाटा भी भेजा, वहां से लौटने का रास्ता भी साफ कर दिया। जी हां, विक्रम ने चांद पर उतरने के बाद हेलीकॉप्टर की तरफ एक छोटी उड़ान भरी थी। इससे भविष्य में चांद पर भारतीयों के जाकर लौटने की उम्मीद बढ़ गई है।